Hello students, I am your biology faculty Abhinav Singh. आज के इस वीडियो में हम लोग NERVOUS TISSUE के बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक ठीक है। First of all, what do you mean by nervous tissue? सबसे पहले अगर NERVOUS TISSUE के बारे में बात करें तो NERVOUS TISSUE हम कहेंगे किसको? तो इसको हम लोग कुछ इस तरह से डिफाइन करते हैं कि a group of nerve cells having similar structure and function is referred as nervous tissue. जैसा कि हमें टिश्यू का डेफिनेशन पता है, टिश्यू को हम कैसे डिफाइन करते थे बच्चों कि a group of cells having similar structure and function is called tissue. ठीक है, ठीक उसी तरह से बस नर्व सेल्स का ग्रुप इसमें लगा देना है, यानी a group of nerve cells having similar structure and function is called nervous tissue. ठीक है, अब उसके बाद अगर हम बात करें कि NERVOUS TISSUE अगर एक टिश्यू है तो आखिर किस तरह के सेल से मिलकर बना है, तो nervous tissue is composed of two types of cells. यहां पर हमने लिखकर रखा हुआ भी है, nervous tissue is composed of two types of the cell. कौन कौन से हैं? तो एक न्यूरॉन है जिसे नर्व सेल भी कहते हैं, और दूसरा जो है उसे ग्लिया या Neuroglia कहा जाता है। ठीक है, तो ये दोनों क्या है इसको एक बार थोड़ा समझ लो। देखो, न्यूरॉन जो होता है नर्व सेल, अगर हम बात करें तो nerve cell is the longest cell found on this planet. हमारे बॉडी में ही सिर्फ सबसे लंबी सेल नहीं है, बल्कि इस प्लेनेट पर, इस धरती पर सबसे लंबा सेल अगर कोई है तो सबसे लंबी सेल कौन है? ये न्यूरॉन ही है, नर्व सेल ही है। इसका लेंथ कितना होता है? तो मोर देन 95 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है ये। ठीक है, अप्रोक्सीमेटली एक मीटर लंबा जरूर होता है, अप्रोक्सीमेटली कम से कम 90 सेंटीमीटर या 95 सेंटीमीटर से तो ज्यादा होना ही चाहिए। ठीक है, अब उसके बाद है कि ये नर्व सेल जो है, नर्व सेल के स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अगर NERVOUS TISSUE को अगर सही से NERVOUS TISSUE टॉपिक को अगर बेहतर तरीके से अगर हमें समझना है तो न्यूरॉन के स्ट्रक्चर को भी समझना होगा। न्यूरॉन क्या कैसे काम करता है उस स्ट्रक्चर को तो हम समझेंगे ही। उसके बाद एक और चीज हम लोग समझे कि दूसरे तरह का भी एक सेल पाया जाता है जो न्यूरॉन को सपोर्ट प्रोवाइड कराता है। न्यूरॉन के साथ वो जुड़ा होता है, ग्लू की तरह चिपका होता है और न्यूरॉन को एक बेसिक सपोर्ट प्रोवाइड कराता है। ठीक है, इस तरह का जो सेल होता है वो कहलाता है ग्लिया या फिर उसे Neuroglia कहा जाता है। ठीक है, अब हम कुछ बेसिक टर्म्स को थोड़ा पहले समझ लें जो रिलेटेड टर्म्स है। जैसे यहां पर कुछ टर्म्स का यहां पर लिखा गया है, उनको मेंशन किया गया है, इसको एक एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहला जो टर्म है वो है स्टिमुली। स्टिमुली को स्टिमुली प्लूरल में स्टिमुली है और सिंगुलर टर्म में इसको स्टिमुलस कहा जाता है। What is stimuli? तो stimuli is the changing factor which can change our body environment. किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के बॉडी एनवायरनमेंट को अगर कोई चेंज करता है तो वह चेंजिंग फैक्टर क्या कहलाएगा? स्टिमुली कहलाएगा। चाहे वह बायोटिक स्टिमुली यानी लिविंग स्टिमुली हो सकता है या फिर वह abiotic stimuli non living stimuli भी हो सकता है। एज फॉर एग्जांपल, जैसे मान लो अगर आप मेरी बात को बहुत ध्यान से सुन रहे हो, समझ रहे हो, और सपोज करो कि कोई आपके घर में अगर जब आप इस वीडियो को देख रहे हो उस समय कोई अगर बगल से आपको कोई इंटरप्ट कर दे तो वह व्यक्ति उसने क्या किया, आपके बॉडी एनवायरनमेंट को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। ठीक है, डेविएट कर दिया, आपका कंसंट्रेशन भंग हो गया वहां पर, तो वह वहां पर एक स्टिमुली के रूप में वह काम कर रहा है, उस वह एक चेंजिंग फैक्टर है। और कैसा चेंजिंग फैक्टर है? वो बायोटिक स्टिमुली है, यानी लिविंग स्टिमुली है वो। लेकिन सपोज करो कि अचानक जो है क्या हो जाए कि आप जैसे बाहर में अगर टहल रहे हो, घूम रहे हो, अचानक बहुत तेज बारिश होना शुरू हो जाए, तो वह जो वह जो बारिश है उसकी वजह से भी आपका बॉडी इन्वायरमेंट क्या हुआ होगा, चेंज हुआ होगा। वहां भी स्टिमुली है। वो स्टिमुली कौन है? वो स्टिमुली है रेनफॉल या रेन। रेन जो है वहां पर एक एबायोटिक स्टिमुली है, यानी नॉन लिविंग स्टिमुली है, ठीक है। तो स्टिमुली को I hope आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा कि स्टिमुली का मतलब ये होता है कि वैसा चेंजिंग फैक्टर जो आपके बॉडी इन्वायरमेंट को क्या कर दे, पहले के पोजीशन से अब थोड़ा डेविएट कर दे, चेंज कर दे, ठीक है। अब दूसरा जो टर्म है वो वहां पर मेंशन किया गया है वो है रिसेप्टर। देखो receptors are receptors are some specific cells which can receive the stimuli. जो मैसेज को, जो स्टिमुली को जो रिसीव करता है उसे रिसेप्टर्स कहते हैं। ये कौन कौन हो सकते हैं? तो receptors are generally sense organs. हमारे पास जो फाइव सेंस ऑर्गन्स है, eye, ear, nose, tongue, skin, these are these are actually sense organs which contain some specific cells which receive the stimuli and these are referred as receptors. जैसे हमारे ईयर के पास फोनो रिसेप्टर्स है, वो साउंड को रिसीव करता है। हमारे आईज के पास क्या है, आईज के पास फोटो रिसेप्टर्स है, वो क्या है, वो साइट को या फिर जो दृश्य है उसको जो आप देखते हैं उसको, उस मैसेज को रिसीव करता है। हमारे टंग के पास जो है गस्टेटो रिसेप्टर है, जो भी हम टेस्ट लेते हैं, ठीक है, जो भी हमें टेस्ट महसूस होता है, स्वादिष्ट है या फिर जैसा भी है, तो वह टेस्ट जो है वो क्या होता है, हमें रिसीव होता है कि हाँ स्वीटर टेस्ट है, बीटर टेस्ट है, सावर टेस्ट है या फिर सॉल्टी टेस्ट है, जैसा भी है, ठीक है। उसी तरह से हमारे स्किन के पास क्या होता है, थर्मो रिसेप्टर होता है। जो भी टेम्परेचर हमारा बढ़ा हुआ घटा हुआ, जैसे अभी बहुत ज्यादा तेज गर्मी है, ठीक है, और मैं पसीने से तरबतर हूं, तो यह क्या है, यह एक तरह से समझो कि थर्मो रिसेप्टर है, ठीक है। तो थर्मो रिसेप्टर कहां पर है, स्किन। स्किन इस चीज को, इस स्टिमुली को क्या करना है, डिटेक्ट कर रहा है, तो ये थर्मो रिसेप्टर है। तो receptors are some specific cells which receive the stimuli, जो स्टिमुली को रिसीव करे, जो रिसीवर होगा वो रिसेप्टर्स है, ठीक है। और इफेक्टर्स क्या है, तो इफेक्टर्स जो है, effectors are just opposite to the receptors. Receptors जो थे वो स्टिमुली को रिसीव कर रहे थे, और रिसीव करने के बाद, रिसीव करने के बाद जैसे मान लो कोई एक्शन होता है तो उसका रिएक्शन होता है ना, रिस्पॉन्ड होगा ना, तो जो रिस्पॉन्डिंग जो सेल्स होंगे जो उस एक्शन के अगेंस्ट में रिस्पॉन्ड करेंगे, ठीक है, वो असल में वो असल में इफेक्टर्स हैं। Effectors are generally muscles and glands which which are generally responding the responding against the action, it means they are reacting, ठीक है। तो जो रिएक्ट कर रहा है वो असल में मसल्स और ग्लैंड की वजह से हो रहा है, ठीक है। और ये कौन है, ये इफेक्टर्स हैं। जैसे मान लो कि कोई पर्सन है, किसी ने किसी को अगर चिकोटी काटी है, किसी ने किसी को अगर पिंच किया है, तो यहां पर पिंच किया गया है, जिससे जिस व्यक्ति को पिंच किया गया है तो उस व्यक्ति के स्किन में मौजूद जो जो थिग्मो रिसेप्टर है, यानी एक तरह का रिसेप्टर है जो टच को रिसीव करता है, जो टच सेंसेशन को रिसीव करता है, जो टच स्टिमुली को रिसीव करता है, वहां पर थिग्मो रिसेप्टर ने काम किया होगा, ठीक है, तो वहां रिसेप्टर काम कर रहा है और उस मैसेज को फिर ब्रेन तक पहुंचाएगा। फिर ब्रेन ने डिसाइड किया कि हमें कैसा रिस्पॉन्ड करना है। वो व्यक्ति जैसा भी होगा, कूल मिजाज का होगा या फिर वो समझो कि बहुत ही अच्छे मिजाज का अगर व्यक्ति होगा तो वह उस व्यक्ति को जिसने उसके साथ ये घटना किया है उसको वो माफ कर देगा, ठीक है, कहेगा चलो छोड़ो जाने दो। लेकिन अगर वो मान लो कि आक्रामक स्वभाव का होगा, अगर वो एग्रेसिव मूड का होगा तो क्या करेगा, वो तुरंत जो है वहां पर जोरदार तमाचे की आवाज सुनाई पड़ेगी और वो तमाचा जड़ दिया होगा। किसकी वजह से? वो इफेक्टर की वजह से। उसके जो मसल्स होंगे, उसके जो हैंड में मसल्स हैं, उसकी वजह से उसने क्या किया, अटैक कर दिया, रिएक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये सारा काम किसका होता है? इफेक्टर का होता है, रिस्पॉन्डिंग, रिस्पॉन्स करना। उसके बाद यहाँ पर और कुछ मेंशन किया गया, दो तरह के एक्शंस होते हैं जनरली, ठीक है। एक वैसा एक्शन होता है, एक वैसे एक्टिविटीज होते हैं जो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से कंट्रोल होता है, ठीक है, उन्हें वॉलंटरी एक्शंस कहते हैं। यानी such actions which are controlled by our will और central nervous system are generally referred as voluntary actions, whereas those actions which are not controlled by our will or central nervous system are known as involuntary actions. यानी कुछ ऐसे एक्टिविटीज होते हैं जो हमारी इच्छा से कंट्रोल होते हैं, हमारी मर्जी है कि हम यहाँ से वहां जाएं, हम टहले घूमे, ठीक है, अपनी हाथ को इधर उधर करें, मूव करें, अपनी इच्छा से कर रहे हैं ना, तो ये कैसा एक्शन, ये वॉलंटरी एक्शन है। जबकि जबकि हमारे बॉडी के अंदर का मान लो कि लंग्स है, ठीक है, या हार्ट है जो काम कर रहा है, उसको हम अपनी इच्छा से रोक नहीं सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम सोने जा रहे हैं तो कहें कि ठीक है गुड नाइट, अब सुबह मिलेंगे, तुम अपना सुबह काम करना, ठीक है, अभी तुम भी रेस्ट करो, ऐसा नहीं कर सकते। तो वो जो मैकेनिज्म है हार्ट का, वो जो मैकेनिज्म है लंग्स का, LIFE PROCESS से रिलेटेड जो भी मैकेनिज्म है, वो असल में कैसा एक्शन है, वो इनवॉलंटरी एक्शन है, because these actions are not controlled by our will, these are not controlled by our central nervous system, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर कुछ हमने रिलेटेड जो टर्म्स है उसको हमने डिस्कस कर लिया। अब हम थोड़ा सा NERVOUS TISSUE को अगर हमें समझना है, NERVOUS TISSUE को देखो सबसे पहले डिस्कवर किया था एक साइंटिस्ट ने, ठीक है, उस साइंटिस्ट का नाम था हीरोफिलस। हीरोफिलस ने सिक्स्थ बीसी में डिस्कवर किया था। आप यहाँ पर इमेज देख रहे हो हीरोफिलस का, ठीक है। तो हीरोफिलस जो साइंटिस्ट है इन्होंने ही डिस्कवर किया था NERVOUS TISSUE को। अब NERVOUS TISSUE को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमें न्यूरॉन्स को समझना पड़ेगा। न्यूरॉन का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है थोड़ा हमें इसे समझना होगा। देखो यहाँ पर, यहाँ पर अब सबसे पहले एक चीज और जान लो, न्यूरॉन जो है, न्यूरॉन अगर हम Types of Neuron की बात करें, ठीक है, अगर न्यूरॉन के क्लासिफिकेशन की बात करें तो न्यूरॉन को स्ट्रक्चर के आधार पर तीन तरीके से डिवाइड किया जाता है। न्यूरॉन तीन तरह के होते हैं। एक क्या होगा यूनिपोलर न्यूरॉन, दूसरा होगा बाइपोलर न्यूरॉन और तीसरा होगा मल्टीपोलर न्यूरॉन, ठीक है। ये क्या होते हैं थोड़ी देर में हम डिस्कस करेंगे। और अगर इसके फंक्शन के बारे में हम डिस्कस करें, फंक्शन के आधार पर या अगर हम अरेंजमेंट के आधार पर, न्यूरॉन्स के अरेंजमेंट के आधार पर अगर हम इनको क्लासीफाई करें तो न्यूरॉन तीन तरह के होते हैं। वैसे जो सेंस ऑर्गन से रिलेटेड होंगे वो सेंस ऑर्गन से मैसेज को रिसीव करेंगे, स्टिमुली को रिसीव करेंगे और ब्रेन तक पहुंचाएंगे तो वो कहलाएंगे सेंसरी न्यूरॉन। दूसरे ऐसे होंगे जो ब्रेन से, ब्रेन से हमारे इफेक्टर तक उस मैसेज को रिस्पॉन्ड, उस रिस्पॉन्डिंग मैसेज को पहुंचाएंगे तो वो कहलाएगा मोटर न्यूरॉन। और कुछ ऐसे भी न्यूरॉन्स होते हैं जो मिक्स्ड होते हैं, जैसे हमारे ब्रेन में मौजूद होते हैं, जो क्या करते हैं वो कैलकुलेशन करते हैं कि हाँ कितना प्लस हुआ, कितना माइनस हुआ, यानी कहने का मतलब एक तरह से कोई भी मैसेज है, ठीक है, तो उसको किस तरह से रिएक्ट करना है, वो मैसेज किस तरह से आया है, वो सारा चीज मिक्स तरीके से, ठीक है, जो उस मैसेज को वर्कआउट करते हैं, उस स्टिमुली पर वर्कआउट करते हैं, उस नर्व इंपल्स पर वर्कआउट करते हैं, तो ऐसे न्यूरॉन्स को क्या कहते हैं, मिक्स्ड न्यूरॉन, ठीक है। फिर से समझ लो, सेंसरी न्यूरॉन क्या होगा, जो हमारे सेंस ऑर्गन से रिलेटेड होगा, वो सेंस ऑर्गन या रिसेप्टर से मैसेज को रिसीव कराएगा, स्टिमुली को रिसीव करेगा और ब्रेन तक को पहुंचाएगा, ठीक है। दूसरा जो है मोटर न्यूरॉन वो है जो ब्रेन से उस मैसेज जो गया है उसके अगेंस्ट में जो रिस्पॉन्डिंग मैसेज है उसको ब्रेन से वो इफेक्टर तक ले जाएगा और इफेक्टर इफेक्ट करके दिखलाएगा, ठीक है। और तीसरा मिक्स्ड न्यूरॉन जो जहां पर जहां पर सेंसरी और मोटर न्यूरॉन दोनों आपस में मिक्स होते हैं, ऐसे लोकेशन में इस तरह के न्यूरॉन्स को जिनके पास सेंसरी का भी एक्टिविटी है, वहां पर मैसेज पहुंच भी रहा है और मैसेज वहां से रिस्पॉन्ड भी हो रहा है, उसे इस तरह के न्यूरॉन को, इस तरह के स्पेसिफिक न्यूरॉन को हम क्या कहते हैं, रिले न्यूरॉन बोलते हैं, या एसोसिएशन सेंटर्स या एसोसिएशन न्यूरॉन्स बोलते हैं, या मिक्स्ड न्यूरॉन बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखो, अब न्यूरॉन के स्ट्रक्चर को थोड़ा समझ लो। न्यूरॉन नर्व सेल जिसके बारे में मैंने मैं डिस्कस कर रहा था, तो ये यहाँ पर डायग्राम है जो कि एक डायग्राम ड्रॉ किया गया है, यहाँ पर न्यूरॉन के स्ट्रक्चर को समझाने की कोशिश की गई है, ठीक है। यहाँ पर आप गौर से देखोगे तो there are generally three parts of neuron. चलिए एक बार और फिर से समझते हैं। एक्चुअली यहां पर जो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है इसमें आप देखोगे तो मैंने जैसे कि बताया कि there are three different parts of neuron. Neuron के तीन डिफरेंट पार्ट्स हैं, कौन कौन से? तो देखो न्यूरॉन का जो मेन पार्ट है जो कि स्टार शेप्ड आपको दिख रहा है ना, जो कि स्टार लाइक दिख रहा है, स्टार की आकृति का दिख रहा है, इस मेन पार्ट को, यही न्यूरॉन का मेन पार्ट होता है, इसे हम लोग सेल बॉडी, सोमा या साइटॉन कहते हैं। यानी अगर हमें साइटॉन को डिफाइन करना पड़े तो कैसे करेंगे बच्चों, हम कहेंगे cyton is the main part of the neuron. अगर मेन पार्ट है इसका मतलब मेन सेलुलर पार्ट यही है, इसका मतलब इसके इसी पार्ट के पास साइटोप्लाज्म भी है, और न्यूरॉन का जो साइटोप्लाज्म होगा ना उसको क्या बोलेंगे, न्यूरोप्लाज्म, ठीक है। और इसके पास अपना न्यूक्लियस भी है तो न्यूक्लियस भी है, ठीक है। और इसके जो न्यूरोप्लाज्म होंगे उसमें सारे के सारे सेल ऑर्गेनल्स जरूर होंगे एक्सेप्ट वन सेल ऑर्गेनल। एक सेल ऑर्गेनल ऐसा होगा जो कि नहीं पाया जाएगा, उस सेल ऑर्गेनल का नाम है सेंट्रियोल एंड सेंट्रोसोम। देखो centriole and centrosome are responsible for the cell division in animal cells. अब तुम ही सोचो, सेल को डिवाइड कराने वाला ही सेल ऑर्गेनल अगर यहां पर नहीं पाया जा रहेगा तो फिर अगर एक बार भी अगर, इसीलिए एक बार भी अगर नर्व सेल अगर डैमेज हो जाए तो फिर से वो दोबारा रिपेयर नहीं किया जा सकता। एक बार समझो कि अगर कोई क्रैक हो गया, ठीक है, अगर माइंड माइंड अगर उसका समझो कि अगर गड़बड़ा गया तो उसको फिर से दोबारा रिपेयर नहीं किया सकता, उसको फिर से दोबारा हम लोग ठीक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर सेल डिवीजन कराने वाला ही, उस सेल को रिपेयर कराने वाला ही जो सेल ऑर्गेनल है सेंट्रियोल सेंट्रोसोम, वो प्रेजेंट ही नहीं है इस न्यूरोप्लाज्म साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और यहां पर जो स्पेसिफिक जो सेल ऑर्गेनल एक एक स्पेसिफिक सेल ऑर्गेनल जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, उस स्पेसिफिक इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को इस न्यूरॉन के केस में हम लोग निजल्स ग्रैन्यूल्स बोलते हैं, निजल्स ग्रैन्यूल्स। अब तुमको समझ में आ गया होगा कि अगर निजल ग्रैन्यूल्स का काम क्या है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जनरली क्या काम होता है, प्रोटीन सिंथेसिस, लिपिड सिंथेसिस। तो प्रोटीन बनाना किसकी जवाबदेही होगी, इस इन निजल्स ग्रैन्यूल्स की हो गई, ठीक है। अब उसके बाद यहां पर एक चीज समझो कि ठीक है, हमने समझ लिया कि ये जो ये जो भी चीज हम समझ रहे हैं यहां पर सेल के पर्सपेक्टिव हम समझ रहे हैं, और यहां पर किस मेन पार्ट की हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग साइटोन की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब साइटोन का दो एक्सटेंशन है, एक जो है एक जो है स्मॉलर एक्सटेंशन है जिसे हम लोग बोलते हैं डेंड्राइट। देख रहे हो, यह जो एक्सटें यह जो साइटोन है, और एक चीज जान लो कि जो साइटोन होगा, साइटोन में न्यूक्लियस है, साइटोन के साइटोप्लाज्म को बोला न्यूरोप्लाज्म, इसमें सारे सेल इसमें सारे के सारे सेल ऑर्गन्स हैं, सिर्फ सेंट्रियोल सेंट्रोजोम नहीं है, इसलिए एक बार भी न्यूरॉन अगर डैमेज हो गया फिर से रिपेयर नहीं होगा। फिर उसके बाद ये जो साइटोन है इसका जो मेम्ब्रेन है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं न्यूरिलेम्मा, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं न्यूरिलेम्मा। फिर उसके बाद साइटोन का दो एक्सटेंशन, एक सबसे बड़ा वाला जो एक्सटेंशन है इसको बोलते हैं एक्सन, ठीक है, और इसी साइटोन का जो हेयर लाइक जो स्मॉलर एक्सटेंशन है उसको बोलते हैं डेंड्राइट्स। इन डेंड्राइट्स के कलेक्शन को हम डेंड्रॉन भी बोलते हैं, ठीक है। अब अब जब यहां पर हमें समझना होगा कि अगर हमें डेंड्राइट को अगर डिफाइन करने को कहा जाए तो हम कहेंगे dendrites are the smallest part of the neuron, whereas axon is the longest and largest part of neuron and cyton is the main part of neuron, ठीक है। अब देखो, जैसे ही कोई भी अगर मान लो कि कोई मैसेज है, कोई भी स्टिमुली है, तो उसको कौन रिसीव करेगा, न्यूरॉन का कौन सा पार्ट है जो सबसे पहले रिसीव करेगा, तो वो रिसीव करेगा ये डेंड्राइट। डेंड्राइट होगा जो कि वो सबसे पहले किसी भी स्टिमुली को रिसीव करेगा, रिसीव करके वो फिर किसको दे देगा, वो साइटोन को दे देगा। साइटोन के साइटोप्लाज्म में वो इंफॉर्मेशन जो है वो स्टोर्ड हो जाएगा, ठीक है। अगर वह स्ट्रॉन्ग सिग्नल है तभी वह एक्सोन एक्सोन में पास आउट होगा, यानी अगर वह स्ट्रॉन्ग सिग्नल है तभी इस न्यूरॉन का जो लॉन्गेस्ट पार्ट है एक्सोन, उस स्ट्रॉन्ग सिग्नल को रिसीव करेगा, अपनी को रिसीव करेगा, और फिर एक्सोन में वो फिर मैसेज जो है आगे ट्रांसफर होगा, आगे की ओर बढ़ेगा। लेकिन अगर वीक सिग्नल है तो वो न्यूरोप्लाज्म ही क्या हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, नष्ट वहीं पर हो जाएगा, ठीक है। इसलिए कभी कभी देखोगे क्या कि जैसे मान लो कभी रास्ते में तुम जा रहे हो, अगर किसी अगर किसी ने सामने से समझो कि सामने से कोई अगर बाइक वाला आ रहा है, वो उसका धक्का, वो मतलब उसका कोई भी बाइक का कोई भी पार्ट है पार्ट है वो तुम्हारे हैंड में अगर टच हुआ था, उस समय तुम्हारी बहस हो गई, लेकिन तुमने ध्यान नहीं दिया, ठीक है, और घर पे आए घर पे आए और घर पे आने के बाद तुमको, तुम्हारे घर में माँ बहन है तो माँ ने या फिर बहन ने, दीदी ने उस आप तुमको दिखाया, तुम्हारे हाथ को दिखाया कि देखो यहाँ पर कितना ज्यादा चोट लग गया, छिल गया है, ठीक है। उस समय तुमको ध्यान में नहीं रहा, इसलिए क्योंकि वहां पर असल में क्या हुआ कि वहां पर जो है वो स्ट्रॉन्ग सिग्नल था नहीं। उस स्ट्रॉन्ग सिग्नल अगर रहता तो फिर वो आगे की ओर एक्सॉन की ओर भी, वो एक्सॉन जो है उस मैसेज को क्या करता, रिसीव करता, लेकिन वो वीक सिग्नल था, बहुत ही छोटा सा झटका था, इसलिए उतना पता नहीं चल पाया था, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, सबसे पहले हमने समझा कि चलो डेंड्राइट ने उस मैसेज को रिसीव किया, दिया साइटॉन को, वीक सिग्नल है तो वहीं पर डिस्ट्रॉय हो गया, अगर स्ट्रॉन्ग सिग्नल है तभी एक्सॉन उसको रिसीव करेगा, उस स्ट्रॉन्ग सिग्नल को एक्सॉन रिसीव करेगा। अब एक्सॉन के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा गौर के गौर से देखो तो एक्सॉन के स्ट्रक्चर में भी एक्सॉन जो होता है, एक्सॉन का जो आउटर जो बाउंड्री होता है उसको एक्सोलेमा कहा जाता है। एक्सॉन के अंदर में भी जो साइटोप्लाज्म होगा उसको हम बोलेंगे एक्सोप्लाज्म बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, एक्सोप्लाज्म बोलेंगे, ठीक है। और एक्सॉन जो है, एक्सॉन में काफी सारे सोलन पार्ट्स आपको अल्टरनेटिवली अरेंज होते हैं। इन सोलन पार्ट्स को, इन, ये फूले हुए जो हिस्से हैं, इनको एक्सॉन बल्ब कहा जाता है। और हर एक्सॉन, दो एक्सॉन बल्ब के बीच में जो एक नोड पाया जाता है, उस नोड को एक साइंटिस्ट रैनवियर के नाम पर नोड ऑफ रैनवियर कहा जाता है, ठीक है। फिर यह जो एक्सॉन बल्ब है, इस एक्सॉन बल्ब, यह एक्सॉन बल्ब ऊपर से, ऊपर से एक इंसुलेटर, एक इंसुलेटिंग स्पेसिफिक माइलिन शीथ से कवर्ड होता है और वहां पर जो स्पेशलाइज्ड सेल्स पाए जाते हैं उनको स्वान सेल्स बोलते हैं। इन स्वान सेल्स का काम क्या है कि वो मैसेज को क्या, वो असल में जो भी मैसेज जो आगे की ओर इधर की ओर बढ़ रहा है वो यूनिडायरेक्शनल फ्लो होना चाहिए, वो आगे की ओर ही बढ़ता रहे, वो मैसेज जो है डिस्पर्स ना हो, डेविएट ना हो, डिस्ट्रीब्यूट ना हो, वो अपने डायरेक्शन चेंज ना करे, वो ऊपर की ओर या नीचे की ओर न जाए। इससे बचाने के लिए यहां पर मस्कुलर टिश्यू से अटैचमेंट होता है इस NERVOUS TISSUE का, ठीक है। और वहां पर मसल्स में वहां पर जो फैट पाए जाते हैं और उन्हीं फैट, उन्हीं फैट से, फैट कंटेंट से मिलकर बना जो सेल होता है उसे स्वान सेल कहते हैं। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि फैट जो होता है वो इंसुलेटर की तरह काम करता है, तो वो क्या करेगा, वो मैसेज के डायरेक्शन को वहीं पर रोक देगा, यानी वहां से वो आगे फ्लो होने नहीं देगा, कंडक्शन को वहां पर रोक देगा। इसलिए जो मैसेज जो यहाँ वो जो मैसेज जो डेंड्राइट से साइटॉन और फिर एक्सॉन की ओर आगे को बढ़ रहा है, तो वो एक एक्सॉन बल्ब से फिर नोड ऑफ रैनवियर होते हुए फिर अगले एक्सॉन बल्ब, फिर नोड ऑफ रैनवियर, फिर अगले एक्सॉन बल्ब, फिर नोड ऑफ रैनवियर होते हुए और फिर फाइनली कहां पहुंचेगा, नर्व एंड पर पहुंचेगा। यहां पर जो नर्व एंडिंग होगा, यहां पर भी क्या होगा, यहां पर भी जो दूसरे दूसरे जो न्यूरॉन होंगे उनका उनका यहां पर डेंड्राइट का कनेक्शन होगा, ठीक है। और फिर अगला, फिर उस न्यूरॉन का जो अगला जो आपका एक्सॉन है वो वहां पर फिर आगे होगा, यानी कि जो नर्व एंड है यहां पर भी दूसरे न्यूरॉन का डेंड्राइट होगा, उस नर्व एंड से वो मैसेज फिर आगे की ओर जंप करेगा, दूसरे न्यूरॉन पर पहुंचेगा, ठीक है, दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट से पहुंचे, डेंड्राइट पे पहुंचेगा, डेंड्राइट से फिर वो जाएगा साइटोन में, और फिर साइटोन से फिर वो अगर स्ट्रॉन्ग सिग्नल है तो उस अगले इस न्यूरॉन के वो एक्सॉन के द्वारा भी क्या किया जाएगा, रिसीव किया जाएगा। फिर इस तरह से एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन की ओर वो मैसेज क्या होता रहता है, ट्रांसफर होता रहता है। एक चीज और जानो, एक और टर्म को समझना, दो न्यूरॉन के बीच में एक स्मॉल गैप पाया जाता है, उस स्मॉल गैप को हम लोग साइनेप्स बोलते हैं। साइनेप्स, साइनेप्स का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि यह जो साइनेप्स है या फिर यहां पर जो नोड ऑफ रैनवियर है, इन इन लोकेशन में, किन लोकेशन में, नोड ऑफ रैनवियर और स्पेशली साइनेप्स के लोकेशन में क्या होता है, एक न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल एसिटाइल कोलिन पाया जाता है। देखो एसिटाइल कोलिन, एसिटाइल कोलिन जो होता है ये न्यूरोट्रांसमीटर की तरह बिहेव करता है। न्यूरोट्रांसमीटर का मतलब क्या, वो नर्व इंपल्स के रेट को, यानी वो जो ट्रांसफर हो रहा है मैसेज, नर्व मैसेज या फिर स्टिमुली जो ट्रांसफर हो रहा है, उस नर्व इंपल्स के रेट को क्या कर देता है, फास्टर कर देता है। यानी, यानी this acetylcholine acts as neurotransmitter which increases the rate of the nerve impulses from one neuron to the next neuron. इसी एसिटाइलकोलिन न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल जो कि साइनेप्स पार्ट में स्टोर्ड होता है, उसी की वजह से वह एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन की ओर वो मैसेज क्या करता है, जंप करता रहता है। और यहां पर भी, यहां एक चीज जान लो कि न्यूरॉन जो होता है, यह, यह जो न्यूरॉन का जो एक्सॉन पार्ट है, यहां पर यह माइलिन शीथ है ना, तो ये माइलिनेटेड पार्ट है, और नॉन माइलिनेटेड पार्ट भी यहां पर प्रेजेंट होगा नोड ऑफ रैनवियर के रूप में। तो माइलिनेटेड पार्ट जो होगा वो इंसुलेटर की तरह काम करेगा, वो नर्व इंपल्स के को के कंडक्शन को वहां पर स्टे करेगा, रोकने का काम करेगा। जबकि, जबकि कहने का मतलब है कि यहां पर एक चीज समझना कि जो भी, जो भी ऐसा एरिया जहां पर, जहां पर आगे की ओर यहां पे यूनिडायरेक्शनल फ्लो होना है, तो यूनिडायरेक्शनल फ्लो को स्टिमुलेट कौन करेगा, तो नोड ऑफ रैनवियर या साइनेप्स में जो मौजूद न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल एसिटाइलकोलिन, यही नर्व इंपल्स के रेट को क्या करता है, फास्टर करता है। ठीक है, तो अगर न्यूरॉन, न्यूरॉन के अगर टाइप्स के बारे में फिर से हम वापस आ रहे हैं, तो न्यूरॉन देखो जनरली तीन तरह का भी होता है। अगर इसके, अगर इसके अपीयरेंस की बात करें तो एक यूनिपोलर न्यूरॉन होता है, ठीक है। यूनिपोलर का मतलब क्या होगा, उसमें क्या होगा कि उसमें बस साइटोन होगा, उसमें एक कोई, कोई एक भी एक्सटेंशन हो देखा जाएगा, चाहे एक्सॉन के रूप में चाहे डेंड्राइट के रूप में। दूसरा जो यूनिपोलर जो न्यूरॉन होते हैं वो जनरली वर्टिब्रेट्स में नहीं पाए जाते, ये इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं। जबकि दूसरा जो न्यूरॉन होता है जो कि होता है बाइपोलर न्यूरॉन। बाइपोलर जो न्यूरॉन होता है, ये बाइपोलर न्यूरॉन क्या होता है, इस बाइपोलर न्यूरॉन के पास क्या होगा कि साइटोन होंगे और दोनों, दोनों एक्सटेंशन पाए जाएंगे इसमें, यानी डेंड्राइट भी पाया जाएगा, एक्सॉन भी पाया जाएगा, एक एक ही पाया जाएगा, ठीक है। जबकि, जबकि जनरली जो मोस्ट कॉमन जो न्यूरॉन्स होते हैं वो मल्टीपोलर न्यूरॉन्स कहे, कहे। Multipolar neurons are the most common neuron having an axon and many dendrites. आप देख सकते हो यहाँ पर काफी सारे डेंड्राइट्स है ना, इधर भी डेंड्राइट है, इधर भी डेंड्राइट है, इधर नीचे भी डेंड्राइट है, है ना, काफी सारे डेंड्राइट्स है ना, और काफी सारे डेंड्राइट्स हैं और एक एक्सॉन है, ठीक है। तो इस तरह का जो न्यूरॉन होता है ये मल्टीपोलर न्यूरॉन कहलाता है, ये मोस्ट कॉमन न्यूरॉन है। ये मल्टीपोलर न्यूरॉन जो है ये मोस्ट कॉमन न्यूरॉन है और, और जितने भी वर्टिब्रेट्स है उनमें यही पाया जाता है, ठीक है।
तो इस तरह से हमने न्यूरॉन्स के एक क्लासिफिकेशन को भी हमने डिस्कस कर लिया। हम लोग पहले ही जान चुके हैं कि सेंसरी न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन और मिक्स्ड न्यूरॉन क्या करता था, ठीक है। अब देखो ये तो न्यूरॉन के बारे में बात हुआ। अब अगर हम बात करें ग्लियल, ग्लियल सेल्स के बारे में, तो ग्लियल जो सेल्स होते हैं ये जनरली तीन तरह के होते हैं, ठीक है। ग्लियल बोलो या ग्लिया बोलो या Neuroglia बोलो, बात बराबर है, ठीक है। और ग्लिया किस टर्म से लिया गया? ग्लिया ग्लू से लिया गया। ग्लू का मतलब होता है, आप जानते हो कि जो कि होल्ड करके रख सके, जो कि चिपका के रख सके। किसको चिपका के रखेगा? तो न्यूरॉन्स से ये चिपका रहता है जनरली, ठीक है। न्यूरॉन्स के ऊपर में एक समझो कि एक प्रोटेक्टिव कवर के रूप में ये पाया जाता है या उसे चिपका रहता है जनरली। कौन? ये ग्लिया या Neuroglia, ठीक है। अब यह जो Neuroglia है यह तीन तरह का है। एक कहलाएगा माइक्रोग्लिया, नाम से समझ में आ रहा है कि अच्छा बहुत ही छोटा होगा, और ये माइक्रोग्लिया क्या होगा, ऊपर में एक सपोर्टिव रोल प्ले करेगा, यानी जनरली ये NERVOUS TISSUE को या जनरली न्यूरॉन को यह क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। इसके बाद दूसरा जो टाइप है उस ग्लिया को हम लोग बोलते हैं एस्ट्रोग्लिया। जैसा इसका नाम है एस्ट्रो, एस्ट्रो का मतलब होता है स्टार शेप्ड, यानी ये जो ग्लिया है ये स्टार शेप्ड होगा, और ये स्टार शेप्ड ग्लिया है, करेगा क्या, तो it holds blood vessels and neurons all together, यानी ये नर्व वेसल्स और न्यूरॉन्स को क्या करेगा, ये होल्ड करके रखेगा, चिपका के रखेगा, ताकि उनके बीच मटेरियल्स का एक्सचेंज होता रहे, हो सके, ठीक है। तीसरा जो ग्लिया है उसे हम लोग बोलते हैं ओलिगोडेंड्रोग्लिया। ओलिगोडेंड्रोग्लिया क्या करेगा, इट सिक्रीट्स माइलिन। जैसा कि आपने देखा था यहां पर इस स्ट्रक्चर में आपने देखा था, क्योंकि आपने देखा था कि न्यूरॉन का जो स्ट्रक्चर था इसमें आपने देखा था कि एक्सॉन बल्ब के ऊपर में माइलिन शीथ प्रेजेंट था। माइलिनेटेड अगर है तो वहां माइलिन है, और माइलिन जो है वहां पर एक स्पेसिफिक सेल पाया जा रहा है, उस स्पेसिफिक सेल को क्या बोलते थे, स्वान सेल। तो Schwann cell is an example of oligodendroglia, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों यहाँ पर हमने NERVOUS TISSUE को यहाँ डिस्कस किया है। NERVOUS TISSUE के अंतर्गत हमने दो तरह के सेल को डिस्कस कर लिया है, न्यूरॉन को भी डिस्कस किया, न्यूरॉन के टाइप्स को भी डिस्कस किया, न्यूरॉन के स्ट्रक्चर को डिस्कस किया है, फिर हमने ग्लिया को भी डिस्कस कर लिया है, Neuroglia को डिस्कस किया है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज समझना है कि जो NERVOUS TISSUE है, NERVOUS TISSUE से रिलेटेड जो ऑर्गन सिस्टम काम करता है उसे हम लोग नर्वस सिस्टम बोलते हैं। और नर्वस सिस्टम दो तरह का होता है, एक होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। देखो peripheral nervous system is a collection of neurons, उसमें न्यूरॉन्स का पूरा कलेक्शन है, वो न्यूरॉन्स काफी सारे मिलकर वो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का निर्माण करते हैं। जबकि जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम जैसा इसका नाम है, central nervous system is a collection of brain and spinal cord. जो ब्रेन होता है और जो हमारा जो पीछे स्पाइनल कॉर्ड होता है, इनके कलेक्शन से क्या बनता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो हालांकि अभी के लिए फिलहाल हम लोग का जो टॉपिक था NERVOUS TISSUE, ये पूरा यहाँ कंक्लूड हो चुका है। आप अगर वीडियो को आप देख रहे हैं, आपको अच्छा लगा है तो आप कृपया लाइक कर दो, ठीक है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया है तो, और फटाफट शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स को ताकि वो भी हमारे वीडियोस से बेनिफिटेड हो सके, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, thanks a lot, God bless you, stay home, stay safe.